कथा सहित्य में आपका स्वागत है आईए आज सुनिये मालती जोशी जी के लिखी कहानी पूजा के भूल दिन पर दिन बढ़ती ही चा रही है उससे आगे वाली महिला वहीं पसर कर बैट गई थी उसका भी बढ़ा मन हो रहा था पर सुरेश का टर था जरूर वो यहीं कहीं खड़े होंगे उसने तो कह दिया था तुम खाना खाकर दफ्तर चले जाना पर वे गए ही होंगे यह जरू जा सकते हैं जिनके पास समय हो अथवा जिनकी पहुंच हो पर वो खुद ही अड़ गई थी बेकार बंगले पर जाकर पंधरा बीस रुपे दक्षना भूगने में क्या तुक है पंधरा दिन पहले ही तो उसे अस्पताल से चुट्टी मिली है तभी डॉक्टर ने कहा था कि दवाईयां खत्म हो जाएं तो एक पर दिखा लीजिएगा बस इतनी जरा सी बात तो अस्पताल में आकर भी पूछी जा सकती है पती पतनी में अच्छा खासा विवाद हो गया था वो अपनी बात पर अड़ गई थी बहुत बेमन से ही सुरेश ने सुबह यहां लाकर है सुरेश ने तो कह दिया था टैक्सी कर लेना पर कल को खुद ही मजाग पनाएंगे कि डॉक्टर के पैसे बचा कर क्या मिला टैक्सी की चपत तो पढ़ ही गई उमाराव उसका नाम आते ही वो चौकी अपना साथ समान एक पर फिर अच्छे से समेट कर उसने कमरे में प्र सामने द्रिष्टी चाते ही उसकी मुस्कान जैसे चम गई मेज के उस पार क्या वही महिला पैठी है जिसके बंगले पर पिछले दिनों वो चार-पांच बार हो आई है इस रूखे चेहरे पर तो परिचे की एक हलकी सी रेखा भी नहीं है कहिए सीधा सा पार्ट प्रशनाय जी वो दवाईयां मेरा मतलब है जो आपने लिखी थी मतलब अस्पता से जब छुट्टी मिली थी वो बखला गई थी और बखला हट में हकलाने लगी थी प्रिस्क्रिप्शन है जी उसने मिम्याते हुए कहा था गबराहट में पूरी पर्स उलटती तब जाकर कागस का वह टुकडा परामत हुआ वो डिस्चार्ज कार्ड तो होगा आपके पास जी उसने फिर पर्स का समुद्र मन्थन किया और कागस का एक और पुर्जा निकाल कर पकड़ा दिया ये डिस्चार्ज रिपोर्ट नहीं है कैमिस्ट की रसीध है इस बार उस आवाज में हैट मिस्ट कासा रुद्बा और तलखी थी वो फिर पर्स टटोलने लगी थी यह जानते हुए भी कि डिस्चार्ज कार्ड वो लाई ही नहीं है उस कागस को उसने इतनी एहमियत भी नहीं दी थी सुरेश की सारे हिदायतें कैमिस्ट की रसीदों के लिए होती है मेडिकल बिल जो बनान के बारे में पता देती ऐसे कैसे पता दूँ दिन में पचास मरीज देखती हूँ सबके ब्योरे याद थोड़े ही रहते हैं कागस तो सामने होना ही चाहिए ना तो चलू उसने असहाय भाव से कहा डॉक्टर किसी महत्यपून फाइल में टूप गई थी उन्होंने उमा की जैसे सुनी ही नहीं हताश होकर वो बाहर चली आई पाओ मन मन भरके हो रहे थे सुभा पांच बजे से उठकर दोड़ भाकी थी तब कहीं घर का काम समेट पाई थी खाना बना कर रखाई थी सो अच्छा ही हुआ नहीं तो बच्चों को और उनके पापा को भोके ही जाना प उसे व्याब गई वो सच मुझ धकर चूर हो गई थी फिर भी मना रही थी कि वे दफ्तर निकल गए हो नहीं तो चूटते ही पूछेंगे लेकिन वे केट पर ही मिल गए चलें उन्होंने पूछा वो चुप चाप साथ हो ली रास्ते भर कोई कुछ नहीं बोला खड़ खड आया था आप आफिस चा रहा हूं कुछ दवाईयां वगहरा लानी हो तो बता दो लाटते होए लेता आओंगा उत्तर में वो एकदम फपक कर रो दी अपमान का वह अंश फिर एक बार नए सिरे से उसे आहत कर गया क्या हुआ सुरेश ने खपरा कर पूछा उसकी रुलाई के आवेक से वे सच मुझ डर गए थे कहीं कैंसर वगहरा तो नहीं बता दिया आशकल तो यह जैसे एक आम नाम हो गया है जैसे कभी मलेरिया या टाइफाइट हुआ करता था डॉक्टरों का तो कुछ खर्च होता नहीं है बस चरासी जबान भर हिलाने होती है पर सुनने व वो अपने अपमान की गाथा रुक रुक कर सुना पाई सुनकर हस दिये सुरेश सरकारी अस्पतालों में तो यही सब होता है तुम क्या समझी थी कोई तुम्हारे लिए स्वागत गीत काएगा या पलक पावडे पिछाएगा अपना सारा छोप गुटक कर चुप हो गई व आप इस व्यक्ति को कोई कैसे समझाए कि इतने परिचित चहरे पर आपरिचे की अभिव्यक्ति कितना कस्ट देती है चार-पांच दिन योही निकल गए इस पीच वो बेहत ठकी तकीसी पनी रही काम तो खैर सब हो ही रहे थे पर उनमें रस नहीं रह गया था बस मशीनी ठ सब कुछ करके वो पढ़ रहती कहीं घुमने जाने का भी मन नहीं होता सुनो एक दिन सुरेश ने कहा तुम्हारा एक बार चेक अप बहुत जरूरी है कितनी पीली-पीली लग रही हो हमें नहीं जाना है कहीं उसने बच्चों की तरह मो फुला कर कहा आरे तो क्या दुनिया में एक वही डॉक्टर है उसने फिर हीला हवाला नहीं किया आटो रिक्षा जब फिर उसी बंगले के सामने रुका तो उसने तडब कर पती की ओर देखा उतरो भई डॉक्टर से रूट कर तुम ठीक तो नहीं हो जाओगी उसका मन हुआ कि इसी रिक्षे पर बैठ कर लोट तो किसी ने तवज्जू नहीं दी थी तब से डॉक्टर की फीस के साथ यह खर्च और चुड़ गया है सच इस महानगर में सेकिंड हैंड ही सही पर स्कूटर एक बहुत ज़रूरी है अपनी पारी की प्रतिक्षा में वो मूँ फुलाए बैठी रही पती मेज पर रखी फि चलिए आया बाई ने आकर कहा तो वो बेमन से उठी उसे सहारा देने का बहाना करते हुए सुरेश भी साथ साथ उठाए गुट मॉर्निंग डॉक्टर गुट मॉर्निंग मिस्टर राव वही सता पहार मुस्कान वैसे तो ठीक है बच्टी इस फेलिंग डिप्रेस्ट पीली पीली भी लग रही है बहुत चल्दी ठक जाती हैं दरसल एक शादी में जा रहे थे हम लोग सोचा पहले आपसे पूछ लें की जा सकते हैं की नहीं इसके बाद ही रिजर्वेशन कराएंगे फिर सुरेश ने एक पीला कागस निकाल कर मेज पर रखते हुए कहा पिछले हफ़ते मैं जरा टूर पर चला गया था वो क्या है कि इनके सारे पेपर्स मेरे ही पास रहते हैं बही तो उस दिन ये हॉस्पिटल आई थी तो अकेली थी न सुरेश ने उनकी बात काटते हुए कहा बंगले पर इतनी दूर आने की हिम्मत नहीं पड़ी हॉस्पिटल के लिए तो ऐसा है कि साथ मिल जाता है मंद मंद मुस्कुराते हुए डॉक्टर ने सारे केस पेपर्स फिर से देखे उन्हें फाइल करने का तरीका बताया फिर सुरेश को बाहर भेज कर जाच की वो वक्त रूठे हुए बच्चे की तरहा मुँ फुलाई रही ऐसा करते हैं एक इंजेक्शन का कोर्स और लगवा लेते हैं डॉक्टर ने सुरेश को परची पकड़ाते हुए कहा अगले महीने फिर देख लेंगे नमस्कार के साथ अपनी जेब हलकी करके वे लोग पहार निक इंजेक्शन लेकर आता हूँ सुरेश ने कहा आते हुए असलम भाई से भी कहता आओंगा क्या इंजेक्शन नस में लगेगा हाँ वही पिछले वाले जुड़वा इंजेक्शन है ना मेरा हाथ बिलकुल छलने ही कर देंगे बस तुम अभी से उसका दुख मत पालो इसी से सब गडबड होती है उसके बाए हाथ की नस मिलती ही नहीं है दाहिना हाथ बार बार इंजेक्शन लगाने से एक तम भारी हो गया है घर में काम करना उसके लिए कठिन हो गया है आट-दस दिन अच्छे आराम से कट गए थे अब फिर एक दिन छोड़ कर वही चकर शुरू ह जाएगा उस पर ये कहते हैं तुम दुख मत पालो ये तो शुक्र है कि असलम भाई का हाथ बहुत अच्छा है पता भी नहीं चलता पर बात में तो कस्ट होता ही है हार पार पांच रुपे उन्हें भी देने होते हैं फिर भी अस्पताल में इंजेक्शन लगवाने से पतनी इंजेक्शन के लिए लाइन में खड़ी रहे यह सुरेश को भी अच्छा नहीं लगता था कहते रहते हैं घर में चाहे दाल लोटी खा ले आदमी लेकिन बाहर तो इज़त से ही निकलना चाहिए बस यह साइकिल ही सारा शो मार देती है एक स्कूटर जरूरी हो गया ह हर बार कोई ना कोई अपरत्याशित खट सामने आचाता है पिछले छे महिनों से तो वो खुद ही बिमार चल रही है पता नहीं कितना रुप्या भूंग गया है सुरेश तो कई बार गुसे में आकर शीशियों के कागज भाड़ चुके हैं कहते हैं बस सबकी कीमत ही पढ़ती रहो तुम तभी तो दवाईया असर नहीं करती सुनो पाच का नोट है तुमारे पास नहीं तो क्यों असलम के लिए चाहिए थे क्यों पैसे नहीं है क्या पै क्या फर्क पड़ता है पांच देना है कैसे भी दे दो और सुनो इंजेक्शन मैं इस हाथ पर नहीं लूगी सुन तो लिया बाबा अब कितनी बार कहोगी फिर भी उमा को संतोश नहीं हुआ असलम भाई के आते ही उसने एलान कर दिया कि नस वाला इंजेक्शन वो बाएं ह हाथ पर ही लगवाएगी जैसी आपकी मरसी वे मुस्कुरा कर बोले उस पर ही लगा देते हैं लेकिन जितनी सहचता से वे कह गए यह काम उतना ही कठिन साबित हुआ सामानिया इंजेक्शन तो कब लग गया पता ही नहीं चला पर नस ढूंडते समय उनके छके चूट गए और असलम भाई स्पिरिट का फाहा और सिरिंच लेकर नस तलाश रहे थे दोनों पसीना पसीना हो गए पर उसे ना मिलना था ना मिली चार पांच जगा खून जरूर निकलाया अब अब कुछ नहीं वो जटके से उट पैठी और अपनी बाहा को देखती रही वेरी सॉरी अ असलम ने कहा मुझे अफसोस है कोई बात नहीं सुरेश ने कहा और तश्चरी में एक एक के पांच नोट रखकर सामने कर दिये असलम ने उनमें से दो नोट उठा लिये सलाम किया और उठ खड़े हुए अरे यह क्या जी बस एक इंजक्शन लगाया है एक ही के पैसे अभी जी को इतनी तकलीफ भी तो दी बलकि मैं तो बहुत शर्मिंदा हूँ अच्छा जी चलूँ परसों हाजिर होंगा उन्होंने फिर एक पर सलाम किया और अपना चोटा सा बैग उठा कर चले गए सुरेश पड़ी धेर तक तश्चरी में रखे नोटों को देखते रहे फिर धीरे से बोले उमा तुम्हारी रामायन कहा है तिपाई पर रखी है क्यों मैं ये नोट उसमें रखतूंगा क्यों उमा मैं कागस के इन टुकडों में बसी इंसानियत की महग को सहेजना चाहता हूँ और सच मुझ उन्होंने वे रुपे उठा कर माथे से यू लगा ल जैसे पूजा के भूल हों अभी आप मालती चूशी जीकी लिखी बहुत ही प्यारी कहानी पूजा के भूल सुन रहे थे इसी प्रकार की सहेतिक कहानिया सुनने के लिए कथा सहेति से चुड़े रहिएगा धन्यवाद